कि हलो मेरे प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप सभी आप सभी का स्वागत करता हूं कि ट्रिक्स भाई साहिल सरे सैटिस्फेक्री सॉलूशन अफ मैथ सभी विध्यारती मेरे साथ जुड़ जाएं आज हम करने वाले हैं मिक्षर एलिगेशन सभी टाइप के सवाल बिलकुल का साहिल सब्सक्राइबं आप मेरे साथ नहीं जुड़िये जहां पर आपको विद्ध्यारती अभी जूड़ता है तो उसको नोट्स भी मिलेंगे जो की फिजीकल नोट्स होने रहें तो काफीा इंट्रेस्टिंग है सर एकस्प्रेक्टर पेपर ने तो ऐसी की तैसी कर दी बचा ली होने से, में पेपर में होने से बचा लेगा वो, तो आप विल्कुल भी ऐसा न सूचे है आप जब कुछ नया करते है सीखते हैं और आपको वो चीज़ नहीं आती तो उसके लिए आप तयार हो रहे हैं आप ये ना सोचिए कि situation अगर worst है आपके लिए तो आप लोगों को practically जब perform करना है तो उसके लिए आपको उस worst situation का भी सामना करना पड़ेगा है ना आपने जब बड़े बड़े दिगजों को देखा होगा अगर वो अपने life में सफल हो पाए तो उन्होंने बत्तर से बत्तर conditions का सामना किया है तब जाके तो वो playable ball बना पाए ना अपने लिए वरना तो आप खेलने लायक ही नहीं रहोगे कभी अगर आप छोटी छोटी चीजों से हार जाओगे तो फिर जीतने की तो expectations ही नहीं लगा सकते हो ना चैनल को जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर ले इंस्टाग्राम टेलीग्राम और फेस्वूप कर मुझे आप फॉलो कर ले जिससे कि आपको हर चीज की update मेरी मिलती रहे डेली चीजें करने से life में कुछ सीखा नहीं जा सकता बस time pass किया जा सकता है तो definitely अगर life में कुछ अचीव करना है तो वो करना है आपको जो आपको नहीं होता है इसलिए expected paper लगातार मैं wifi study पर साड़े बारे बज़े करा रहा हूं तो आप वो expected paper डेली लगाएं कल 12 होगा 11 हो चुके हैं जाकर देख रही हो तो जाकर देखो है ना चलिए आईए आज हमारा arithmetic end हो जाएगा ये बड़ी खुशी की बात है arithmetic आज हमारा end हो रहा है arithmetic खतम और कल से आपका advance math शुरू तो सबसे पहले advance math की जो चीज़ें हम कल करने वाले हैं वो करने वाले हैं advance math complete formula revision मज़ा आएगा for ssc cgl चीज़े नहीं बदलती हैं चीज़े वही रहती हैं ठी चलिए पहला प्रशन आपके सामने ये रहा mixture allocation शुरू कर रहे हैं हर कुशन को कोशिश करो बनाने की नहीं बनता है तो मैं समझाओंगा बहुत प्यारा कोश्चन है बोला गया है सर किसी मिश्रधातू में 45% तो चांदी है आपने क्या किया 40 kg मिश्रधातू में कितनी चांदी मिलाई जानी चाहिए ताकि मिश्रधातू में 60% चांदी हो जाए मेरे पास दो तरीके हैं आप चांदी ही तो मिला रहे हो हाँ तो 40 kg में अगर मैं कहता हूँ 45% चांदी पहले से है बिलकुल है सही कह रहे हो तो क्या मैं यह कह सकता हूँ बाकी जो मैटेरियल होगा कितना होगा पच्पन परसेंट पाइनल मुझे नहीं पता कितना हो गया लेकिन इतना मुझे पता हूँ कि 50% चांदी हो रही है तो बाकी मैटेरियल कतने नहinkuशा है चालिस पर तो दो 0 से 2 0 कट गया चानों से 40 कठ गया यानि कि आप फाइनल हो रहा है आपका 55 हो रहा है तो आपने चान्दी कितनी मिला होगी जो मिलाए वह चान्दी प्लिकूल ठीक है तो 15 क्लोग्ला में मिलने यहेगा बोलै मज़े आ गया चुट्कियों में कर दिया यही होटा बाई जो जो चीज आप मिला रहे हो उसको छोड़कर दूसरी चीज जो भी है तो 55% है material यहां पर 40% बचेगा दूसरा material चांदी के अलावा वाला तो फाइनल मिक्षर निकाल गया 55 आगया तो क्यों आगया 55 तो पहले तो 40 kg यह था तो 55 kg इसलिए हो गया क्योंकि 15 kg आपने चांदी एक्स्ट्रा एड़ कर दिया इसमें अच्छा लग रहा है तो थमसब बनता है अगला प्रशन करके बताईए और वही तमीज से करना है हर एक 77 परसेंट शुद अमल के घोल का 40 लीटर प्राप्त करने के लिए 70 और 80 शुद अमल के घोल को मिलाया जाता है तो 70% शुद्अ अमले के गोल की मातरा तो वही वाली बात है न कि 70 और 80 को मिलाकर आपको कॉन सा वाला प्राप्त करना है आपको 77 वाला प्राप्त करना है पर एलिघेशन लग गया न भ객ी बिलकुल लग गया और इन दोनों की बीच में भी यह बिलकुल ठीक है यानि कि तीन है यानि कि यह साथ है यानि कि तीन अनुपा साथ में मिलाया गया होगा 70 और 80 परसेंट वालों को का हां तो यह बोला गया 77 परशेंट वड़ा 40 ६ठ करने के लिए तो 40 लीटर को आई מתना है तो 10 रेशो बराबर अगर 40 लीटर है एक रेशु बराबर 4 लीटर है तो 70 बराबर हो जाएगा 12 लीटर और यह हो जाएगा कितना 28 लीटर तो 70 परशेंट वाला कितना है 12 option नमबर ए आंसर आ गया कैसा लगा कि सिंपल तो आपको जब कोशन पड़ोगे ना तो अपने आप फील आने लगेगा आ रहे हां यार सत्तर और असी को मिलाकर 77 परसेंट वाला बनाना है उस कॉंसेंट्रेशन का सो यह दौनों किस अनुपात में मिले हुए हैं तो जब भी भी एक रेशो बराबर चार यहां बारा सत्तर परसेंट बराबर बारे बारे लीटर आगया अगर पूछता कि असी परसेंट वाला तो 28 नीटर आता तो पूछने के ऊपर डेपैंड करता है उमिद करता हूं मजा आ रहा होगा अच्छे से लाइक शेर करते जाए अगला प्रश अब देखिए इस तरह की कोशन में क्या किया जाता है आपसे बोला जाता है कि सर एक धातू पी है जिसमें ए और बी का जो अनुपात है वो साथ अनुपात चार है एक धातू क्यों है जिसमें ए और बी का जो अनुपात है वो पांच अनुपात दो है आपको पहले ही बता दिया गया है मेरे दोस्तों कि आपको इन दोनों को मिला कर एक तीसरा वरतन मनाना है आर जहां ए और बी का रेशो बताना है कितना होगा अगर आप इन दोनों को मिल आ रहे हो तो हमेशा सबसे पहले क्या करेंगे समान मात्रा बनानी पड़ती है तो यहां आ Travis 11 रेशियों यहां आ तो स्भूले अर और बी कितना हो जायेगा इसमें 28 और इसमें 22 तो जैसा कि आप इसको solve कर रहे हैं, तो A और B का ratio निकल कर आ गया है, यहां पर 9 और 5, 14 और 10, 104, 8 और 2, 10, यह हो गया, 60, अगर आप इसको काट रहे हैं, 4 से भी काट सकते हैं, 4, 2, 8, 4, 6, 24, और 4 से काट दिया, किती बार 15 बार, यह आया मेरा तो, आप बताईए आपका क्या रहा है, सर गलत है आपका, क्यों, क्यों कि यहां कोशन में, बोला भी तो है, कि दो अनुपात साथ में मिलाना है, बोले हाँ, तो यह तो गलती कर दी, तो आपको यह देखना है, कि बराबर करने का मतलब काम खतम नहीं हुआ, आपको दो अनुपात साथ में तयार करना था, यानि कि यहां 2 का भी गुणा होगा यहां 7 का भी गुणा होगा तो यह बात का खासा याद रखें अगर बोला जाता कि बराबर में मिला दो तब तो directly answer आजाता जो मैंने निकाला अब बोला गया है 2 अनुपा 7 में तो इसको 2 से गुणा करो इसको 7 से तो अब देखो 14 इंटू 7 98 एक ही निकाल रहा हो पहले तो 77 इंटू 5 अब जो भी आ रहा है वो आ जाएगा लेकिन यहां आ गया लो बी की बात करिए 14 सत्य 14 चौके छपपन और 154 बस एक को एक तरफ जोड़ दिया बी को एक तरफ जोड़ दिया तो यह कितना आया 98 साड़े 300 और 35 385 अगर हम इसको एड़ करते हैं दोस्तों तो 8.513 आ रहा है 9 और 8.17 और 1.18 483 और 6 और 410 210 यही आ रहा है क्या भाई साब बता दो आप लोगों अब यही आ रहा है चाही है ना 385 और 98 483 और इनको अगर एड़ कर रहे हैं तो 210 मेरे साब से यह बन रहा है अभी इसका रेशो भी निकालना है मेहनत तो करवा रहा है हमसे तो सर रेशो निकालेंगे 3 से काटा 70 बार और 3 एकम 3 3 चिंग अठा रहा 3 एकम 3 और बताओ और कुछ और किसी से कर जाएगा साथ से कर जाएगा सर साथ दुनी 14 साथ यह 21 23 और 10 अभी आंसर नहीं आया है अभी बोला गया है कि R में जो कि यह R बनाए है उसमें B का परतिशत कितना है तो B है 10 यूनिट और कितने में टोटल में टोटल 33 में तो 1000 आंसर कितना आ रहा है 33 या 99 में बचा 1 तो 0 लगेगा 30 पॉइंट कुछ आंसर आएगा यानि कि option number A मेरे दोस्तों कैसा लगा प्रशन काफी खुबसूरत यह प्रशन है दुबारा से मैं explain भी करूँगा कि जब कभी भी 2 मिक्षरों को मिला कर तीसरा मिक्षर बनाया जाता है तो सबसे पहला काम आप क्या करेंगे सबसे पहला काम आप उनके मिक्षर को बराबर करेंगे कर दिया बराबर करने के बाद जिस रेशों में मिले हुए हैं उनका गुना करेंगे और फिर इंडिविजुली A निकाल लेंगे, इंडिवीजुली ए निकाल लेंगे, जोड देंगे, इंडिवीजुली बी निकाल लेंगे, और बी निकाल लेंगे, जोड देंगे, फिर जो आ रहा है वो आपके सामने है, मज़ा आया, अच्छा लगा, एक बार थमसब बनता है, और उसी तरह से सीखते रह यह लीजे बनाईए हर कोश्चन हर टाइप का कोश्चन है आप कोशिश करें कैसे करना है आईए देखे कितना खुबसूरत यह प्रशन हो जाएगा फिर से देखो 30 लीटर में 25 परसेंट आपकी इस्पृरिट है अगर 30 लीटर में 25 परसेंट इस्पृरिट है तो क्या मैं कह सकता हूँ 25,5-7 लीटर तो स्फृरिट हो गई आप से पूचा क्या गया है अगर 5 लीटर पानी मिला दू तो नए मिशाण में इस्पृरिट कितना होगा तो बही इस्पृरिट तो कुछ नहीं है इस्पृरिट तो उतना ही है लिकिन अभी मिख्षर कितना हो जाएगा 30 और 5-35 उजा सही तीन बटे साथ परसेंटेज होगा क्योंकि इस्पिरिट जो है वो तो चेंज ही नहीं होगी ना वो तो पहले जितनी रहेगी पहले जो था वही रहेगा इस्पिरिट टोटल मिक्षर बदल गया 30 से 35 हो गया बस चेंज कर गया कि दी ऑप्शन कि नेक्स वन कि आराम से करना यह भी अच्छा कुशन है तेखिएगा दोस्तों इससरे एक बर्तन है एक बर्तन में आपके दो तरल प्रधारत है ए और बी जो कि 5 रेशो 3 के अनुपात में है बर्तन है जिसमें दो आपके लिक्विड है जो कि 5 रेशो 3 के रेशो में मिले हुए हैं दस लिटर आपने घोल निकाला जाता है देखो मिक्षर का एक नियम होता है मिक्षर यह कहता है कि अगर आप किसी भी मिक्षर में कोई दो कॉंटेंट है जैसे कि ए और भी बता रहे न अगर आपने मिक्षर को निकाल के बाहर फैंक दिया तो मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं कि जो पानी आपने या मिक्षर आपने जो बाहर फैंका है उसमें ए और भी किस रेशो में होगा सेम हाँ आपको यह नियम पता होना चाहिए मिक्षर का मिक्षर यही कहता है कि भाई आप मेरे कितने भी टुकडे कर दो 10 लीटर मिक्षर है मैंने एक एक लीटर के 10 बना दिये और पूरे मिक्षर में A और B का रेशो 5 रेशो 3 है एक्जामपल ले रहा हूं मैं बस तो बागी जो 10 मैंने बनाए उनमें A और B का रेशो कितना रहेगा सेम सेम रहेगा याने कि अगर किसी मिक्षर में से कोई quantity आप निकाल देते हो या कोई quantity remaining बच जाती है तो जिस रेशो में ये पहले मिला हुआ था उसी रेशो में रहता है लॉजिक है अच्छी बात है सर तो मैं बोलता हूं कि A और B का गोल है दो तरल प्रिदार्त A और B पांच अनुपात 3 के अनुपात में 10 लीटर गोल निकाल दिया ज मिक्षर के निकलने के बाद का रेशो है चलो जब 10 लीटर गोल निकाला जाता है निकल गया ठीक है चोड़ो अब B उसी मातरा में B मिलाया जाता है तो मुझे ये पता लग गया कि B मिलाया है और अब कितना हो गया 10 अनुपात 11 आप फिर से मेरे को बात बताओ अगर आप B क मिला रहे हो तो कौन सा इन दौनों में से सेम होना चाहिए अगर आप B को मिला रहे हो क्योंकि निकलने के बाद का रेशो है तो तो निकलने के बाद ये रेशो है और आप B को मिला रहे हो हमें पता कितना मिला रहे हो मुझे भी पता है आपको पता है कि 10 लिटर मिला रहा लेकिन मैं बोलता हूँ कि B को मिला रहा हूँ तो A तो सेम रखूँ A को सेम रखने के लिए 2 का गुणा कर दिया तो आप देखो यहाँ 6 यूनिट से B कितना हो गया 11 यूनिट तो 5 यूनिट रेशो में बढ़ रहा है तो किसके बराबर है 10 लीटर की तो बराबर है क्योंकि यही तो मिलाया गया होगा तो एक रेशो बराबर 2 लीटर क्या बात है clear है मैडियर तो वरतन में गोल की मातरा थी तो मैं यह कह सकता हूँ क्या कि जब शुरुवात होगी तब जितना पानी होगा लाश्ट में भी उतना ही पानी होगा 21 रेशो इंटू 2, 42 लिटर ऐसा क्यों हुआ कि फाइनल वाले का 21 रेशो इंटू 1 रेशो बरावर 2 क्यों कर दिया आपने क्योंकि रिप्लेस्मेंट का ये कोश्चन है और रिप्लेस्मेंट का नियम कहता है जितना शुरुआच में होगा उतना ही बाद में होगा क्योंकि कुल मिलाकर आपने जो निकाला है उतना तो डाली दिया ना मिक्षर तो चेंज नहीं करा ना आपने आप मेरी बात समझ रहे हो भाई आपने मान के चलो mixture 10 लिटर गोल निकाल दिया लेकिन डाल तो दिया न भी तो कुल मिलाकर कुल मिलाकर बात कर रहा हूं तो कुल मिलाकर तो 42 रहेगा न तो मैं final वाले से भी निकाल सकता हूं क्योंकि यह replacement है आप किसी mixture को निकाल रहे हो और उसकी जगे आपको दूसरी चीज़ों को करें क्योंकि यही सब प्रशन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे और कल आपका advanced math का formula revision करवाने वाला हूं मैं बहुत सारी चीज़े सीखने को मिलेंगी पढ़ने वाले के लिए सिर्फ समय शुरू होता है अब आपका यह पहले वाले से कर सकते हैं लेकिन उससे लेंदी जाएगा ना जीद इसलिए हमने यह किया एक मिश्र धातू में 35% तामबा 16% निकल और बाकी का जस्ता है मिश्र धातू के 18 किलोग्राम में कितना जस्ता मौझूद है मिश्र धातू में 35% तामबा 16% निकल और शीष आपका जस्ता है मिश्र धातू के 18 किलोग्राम में कितना जस्ता मौझूद है कि अगर आप देख रहे हो 35 और 16 कि अग्यावन परसेंट बाकी का जो 49 परसेंट है वह यही होगा नो आठ बैत्तर एक आएक आएक आंग दो वाला है और वैसे भी नौ से थोड़ा सा कम नौ से एक पॉइंट आठ कम नौ से पॉइंट अठारा कम आठ पॉइंट बैयासी डी ओप्शन ठीक है चलिए नेक्स करिये अच्छा कुशन है देखता हूं कैसे करते हो मतलब इसमें jsm लग जाएगा इसमें profit loss भी लग जाएगा इसमें mixture भी लग जाएगा अब आपकी ऊपर है कि आप करते कैसे हो लेगिन कुश्चन ताइम लगेगा आप आराम से ताइम लो लेंदी है अच्छा कोशन है देखिएगा 38 kg चावल इस हिसाब से अब यहाँ जैसम लगाना अब बहुत खतरे से खाली नहीं है जैसम भी यहां मतलब सक्सेस्फुल नहीं लगेगा कारण क्योंकि कुछ रेशोवेशन निकल नहीं पा रहा है न अच्छे से वही लेंदी डेटा है और 48 रूपे प्रती क्लोग्राम मेरे पाथ दो तरीके हैं या तो मैं डायरेक्ली गुणा कर लूँ वह ज्यादा एफेक्टिव लगेगा मेरे को क्योंकि डायरेक्ली गुणा कर लोगे ज्यादा आसान है क्योंकि यहां मैं पता है क्या दिमाग लगा सकता हूं 108, 109 बटे 2 यानि कि यह आ जाएगा सर 109 into 19 यहां मैं लिख सकता हूं 90 into 31 यहां मैं लिख सकता हूं 110 into 24 किसी को कोई दिक्कत है क्या बाई गुणा करना ही तो सबसे मेजर काम था वो हमने कितनी आसानी से कर लिया और अभी हम कोशिश कर रहे हैं सर यह आ गया 1900 और 19 into 9 171 तो हम यहां कह सकते हैं 1900 और 171 2000 तो यह आ गया भाई प्लस 9 तिया 279 या 9 एक हम नो 2790 प्लस 24 264 जीरो बटे देखिए 264 महनत है भाई महनत है हाँ बिलकुल घबराना नहीं है क्याई लोग जो घबरा जाते हैं उलड़ भी नहीं पाते हैं फिर एक साथ और चार ग्यार है और नो बीस आट और सथ पंदरा छे और एक 7501 और 7501 आ रहा है और नीचे टोटल कितना आ रहा है वो आराम से निकालो कोई दिक्कत नहीं है 138 यह आगया मेरा क्रेमूल्य है यह लोग यह मेरा क्रेमूल्य है और 65 के भाव में बेचना चाहते हो आप तो आप 65 के भाब में बेचना चाहते तो आपको कुछ नहीं करना आप 701 दे रखा है अब जो denominator है ना इसको directly गुणा कर दो 138 इंटू 65 से तो मैंने इसको लिख दिया 65 को 130 वटे दो तरीके मैं पूरे लगा रहा हूं calculation को आसान मनाने के जिससे कि यह क्रेम उल्य आ जाए और दो से काटेंगे दो चीकी 12 दो ना मठारा तेरे नम्मा एक सो सत्रा तेरह चिंग अठेतर और दस अठ्यासी और एक नवासी 8970 कितने का profit हो गया देख लो सही किया है हमने पूरा थोड़ा सा लेंदी है मैंने बोला था लेकिन question बड़ा लाजवाब है तो कितने का profit हो रहा है दोस्तों 79 75 00 होता तो 8970 को मैं घटा देता यहां से तो 0 7 4 1470 हो जाता लेकिन 1 है तो यहां क्या होगा 69 है ना 1469 1469 7501 के respect में यही CP के respect में निकालना है ना अब लगभग देख लो कितना percentage आ रहा है लेकिन question ला जवाब है अब आप ऐसे अंदाज लगा सकते हो option के माध्यम से भी कि अगर यह 75 100 है और यह 1400 है अगर मैं इसको 1500 मान लेता हूं 20% के कम आंसर आएगा तो आंसर आएगा इस बात से बट अगर पेपर में आया हुआ है आपके और आपको मैं ना करा हूं तो फिर यार लाना दे मेरे पर क्या टीचर उपर में है चलिए अगला प्रशना तो यह हर तरह के question जो आये हुए है वही आपको कराय जा रहे हैं यह question है करके बताईए देखिए उसी तरह का question हो गया ना सेम उसी तरह का question है और उसी तरह से करेंगे सर 70% acid है तो मैं कह सकता हूं acid और water का ratio कितना आ रहा है 7 अनुपात 3 मैं कहता हूं कि mixture को मैं निकाल दिया तो निकलने के बाद का ratio मान लूँ आपको भी पता है और आपन ऐसे ऐसे आख मिचोली कर लेते हैं जिससे कि हमें भी पता है आपको भी पता है लेकिन बताएंगे किसी को भी नहीं कि भाईया यह साथ रेशोती निकलने के बाद का है अच्छी बात और फिर कितना हो जाता है फिर उतना ही डाला गया तो question replacement का है और अमल और पानी का mixture इतना हो जा रहा है पानी डाला गया है तो आपकी चीज कान सी बराबर होगी अब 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 कि चीज बराबर होगी तो यहां देखो थीं से कितना हो रहा है साथच्छों के अठाइस, कितना मिलाया जा रहा है पाच्छिस रेशों 25 ratio मिलाया जा रहा है आप से यही तो पूछा गया कितना भाग निकाला जाता है जितना मिलाया गया उतना निकाला जाता है तो जितना मिलाया गया इतना टोटल कितना होगा साथ और अठाइस पैंतिस के रैस्पेक्ट में देख लो आप यही फाइनल है तो क्या आंसर आ रहा है पचम पच्छेस पांच सत्य पैंतिस यानि कि पांच बटे साथ महाँ भाग सर एवरेज से भी कर सकते थे साथ को क्या एवरेज कही था वो कुश्चन अवरेज यह मिक्षर एवरेज एक कन्सेप्ट है ना चैप्टर नहीं है जहां से हम कुशन आसान कर जाते इं made inspection अगला करके दिखाए देखो बडिया कुश्चन तरीके से करना जो मैंने सिखाया है वही दो धातूर्र को मिलाया जा रहा है आर बनाया जा रहा रहा है अब आप करके बताओ और किसान उपात में समान मातरा में पिगला कर तो इक्वल है सो करके देखो हो जाए क्या पता अब देखिए सब्सक्राइब और क्यूं है सोने और तामबा को मतलब एयू और कॉपर आठ अनुपा तेरा आठ अनुपा तीन माफ कीजिए एयू और कॉपर आठ अनुपा तेरा सबसे पहला काम बराबर करना है देखो बराबर है क्या नहीं है ग्यारे आ रहा है और तेरे और आठ कितना हो रहा है 21 हो रहा है यह बराबर नहीं है नहीं है बराबर करने के लिए क्या करोगे यहां 21 से गुणा करोगे यहां 11 से अरे वायर लेकिन अच्छी बात यह कि आगे और गुणा नहीं करना समान मात्रा में पिगलाया जा रहा है तो यहां मैं final mixture में AU निकाल रहा हूं और copper निकाल रहा ह जा रहती है तैंति तीन आठ और आठ सोला नौ और छे पंद्रा दो सो चपन छे दो सो छे कट जाएगा एक सो अठाइस एक सो तीन यह लो आंसर आ गया तो आरामा आरम से करिए जल्दबाजी शुरू में नहीं है बस सीख जाओगे तो काम आसान है किसने पहली पर में ट्राई किया है किरपया करके कमेंट में बताएं यह बहुत गुड न्यूसी होती है मतलब एक एजुकेटर के लिए ज़्यादा होती है कि उसके स्टूडेंट कर पा रहे हैं अच्छे से समझ पा रहे हैं इतना दौनों को किस अनुपात में मिलाया जाए अगर यह किस अनुपात में लिखा हुआ आ गया तो यह कोश्चन है अलिगेशन का अब क्या करना है इसका रेशो करो इसका रेशो करो और बीच में इसका रेशो करो एलीकेशन लगाओ देखते हैं कौन करता है अब किसी में भी लगा सकते हो एसेड में भी लगा सकते हो और वाटर में भी लगा सकते हो देखते हैं चलिए मैंने समय तो दिया है आपको देखो क्या बोला गया है यहां पर सर पहली बोतल है जहां पर दो अनुपाद तीन है पांच दूस्री बोतल जहां अनुपाद 10 में होना चाहिए तो यहां पता कैसे ज़ gummy लगेगा यहांगी बोला जा रह रहा डाच उपनुध में है तो आप मुझे बताई यह 7 10 और 5 का LCM कितना होगा 70 अगर आप किसमें लगाना चाहते हो मैं Acid Acid में लगाना चाहता हूँ तो बस अब लगा दो 7 का भाग दोगे 10 बार जा रहा है 2 20 आ गया केवल Acid लेना है 10 का भाग दोगे 7 बार जा रहा है 7 7 49 आ गया किवल ऐसे लेना है शुरुवात वाला पांच का भाग दो कि 14 बड़ जा रहा है 28 आ गया तो 28 में से 20 गया तो 8 आ रहा है उननचास में से 28 चला गया तो 21 आ रहा है तो अनुपात आ गया 21 अनुपात आ रहा है बोलिए मज़ा आ गया क्या बताओ अच्छा लगा आया ना में जवाब दे दीजिए कितनी आसानी से आ गया और आप चाहते हो कि सर्थ आप तो इसमें लगाओ वाटर में एलिगेशन तो वाटर में लगा देता हूँ ये तो एसेड में लगाया मैंने सेम वही काम एल्सियम लेना होता है ले लिया साथ कब हग दिया दस बार पचास तो यहां वाटर में आ गया पहले वाले में पचास दस कब हग दिया सत्तर में साथ बार साथ या इक्किस यहां आ गया इक्किस पांच कब हग दिया सत्तर में चौदे बार चौदेती है 42 देख लो तो आप 42 में से 21 गया तो 21 और 50 में से 42 गया तो 8 सेम ही आ रहा है तो या कान ऐसे पकड़ लो या ऐसे पकड़ लो बात बरावर है या आपके सामने तीसे क्लियर हो रही है पैचान हो गई तर only acid क्यों निकाला only acid नहीं रंभा बात यह है कि acid इस ratio में मिला हूआ यह हुआ है क्योंकि दोनों ही mixture उसी radius तब ही तो आया कि सनुपात में मिलाया जाए तो आप किसी को भी देखो आप acid को देख लो या water को देख लो दोनों ही same ratio में मिले हुए है यही तो फाइदा है allocation का next देखिए एक corporate घराने के काराले में सभी करमचारियों का औसद वितन इतना है यहाने कि जितने भी करमचारी है जिन में officers का ज़्यादा मिलता है वितन आप जानते हैं 15,000 के करीब है और बाकि जो करमचारी है मैं बोल देता हूँ labor वाले है न officers और labor उनका 5000 है और कुल मिलाकर 6000 है जैसा की बोला गया है लगा दो allocation तो 15 मैंसे 6 गया तो 9 और 6 मैंसे 5 गया तो 1 लेकिन संख्या क्या है officers की एक संख्या है और labor की 9 है तो अधिकारी की संख्या कितनी है कुल मिलाकर कितने करमचारी है 540 तो 10 बराबर 540 जिसमें से केवल 4 अधिकारी है बाकी के सारे labor है अगला करिए अच्छा कुशन है अब फिर से आप अपना दिमाग लगा सकते हो वही चार्चा चोदरी वाला कि 16 लाल कंचे हैं और 60 हरे कंचे हैं ठीक है जार में कितने लाल कंचे मिलाए जाएं यानि कि आप क्या डाल रहे हो आप लाल कंचे डाल रहे हो ना तो हरे कंचे सेम रहेंगे तो 70 परसेंट लाल कंचे हो जाएं तो क्या मैं कह सकता हूं कि 30 परसेंट फाइनल वाले में फाइनल वाले में 30 परसेंट हरे कंचे होंगे 30% green कंचे होंगे बोलो हाया ना क्यों कि 70% तो लाल है ना तो 30% green कंचे किसके बराबर होंगे पहले वाले के बराबर ही होंगे क्योंकि वो तो change हुए ही नहीं है यानि कि finally 100% अगर कंचे देखोगे तो यहां आ रहे हैं 200 कंचे अब 200 कंचे कैसे हो गए पहले तो कितने हैं पहले तो केवल और केवल 76 कंचे ही हैं तो इतने जो एक्स्ट्रा हुए हैं ना 124 यह आपने लाल कंचे मिला हैं क्या बोलते हो सारा खेली बुद्धी का है अब वही कौन से शुरू से चले कर अभी तक चल रहा है कि भाई सहाब जो चीज आप मिला रहे हो डाल रहे हो उसके अलावा सोचो ना तो सतर परसेंट लाल थे तो 30 परसेंट ग्रीन रहेंगे और ग्रीन पहले साथ तो अभी भी साथ ही रहेंगे वह थोड़ी बतलेंगे तो फाइनली 200 कंचे आ रहे हैं अब 200 कंचे हो कैसे गए महाराज वह लाल कंचे डाले गए थे ना वह 200 कंचे में च्यक्तर टोटल थे तो बाकि जो डाले गए वह लाल ही है 124 मज़ा आया बोलिए सर 76 कहां से आया सशांक अभी बताता हूं सशांक इदर देखो सशांक साथ और सोला को जोड़ोगे तो 76 आएगा गुड बॉय है यह पढ़ने वाला बच्चा है अलग से दिखता है ऐसे बच्चे यह लीजिए अलग से करिए इस कोशन को करिए और अच्छे से समझिए बढ़िया कुशन है सर 9 में से 8 का तो 33 रुपे खर्चा है तो क्या मैं कह सकता हूं 8 लोगों का तो आसत है 30 और 9 का नौ के कुल औसत से 20 रुपे जादा है आप क्या यह चीज लिख सकते हो क्या मैं दुबारा बोलता हूं कि 8 लोगों का तो 33 रुपे है और 30 ही औसत है तो जो 9 है उसका दौनों को मिलाकर जो ऐवरेज है उससे 20 रुपे जादा है जैसा कि कुशन बोल रहा है तो यहां से कित चार दौनी आठ धाई आ रहा है तो यह कितना हो जाएगा यह जादा है यह कम होगा कितना धाई कम होगा यानि कि यह हो जाएगा 27.5 तो उन सभी द्वारा खर्च किया गया कुल धन कितना होगा 27.5 और हैं कितने लोग 9 लोग तो 9 पडम 45 नौ साथ तरे सट और चार सरसट नौ दौनी अठार है और चैच विस 247.5 और यह आ रहा है अंसर तो अच्छा यह ज्यादा है ना 32.5 आएगा, क्यों आएगा मैं बताता हूँ, यह अगर इससे ज्यादा है तो यह इससे कम होगा, 32.5 आएगा ना, क्यों आया पता लग गया ना, मिस्टिक समझ में आ गई, यह तो ज्यादा है ना, यह कम होगा, यह ज्यादा होगा, कितना ज्यादा होगा 30 से, 32.5 ज्यादा होगा, तो नौ पड़म 45, नौ दुनी 18 और 4 बाइस, नौ तिया 27 और दो 39, 292.5 यह ऑप्शन, बहुत गजब का प्रशन है, पर ऐसे प्रशनों को करना ही ऐलिगेशन से आपको, ठीक है, करना ही ऐलिगेशन से है, जो भी विध्यारती मेरे साथ जुड़ा है, अभी आज आया है, भाईया मैंने पूरा सिलेबस कराया है, CGL का, कल Advanced Math की Complete Formula Revision होगा, रात को 9 बजे डेली क्लास होती है, इन सभी चीजों का एक ही निचोड़ है, कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन की घंटी दबा दें, जिससे की आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, चलिए, अगला कुशन देखिएगा, कई बच्चे कहरें से, उसका मैथड नमबर टू है क्या, अरे बहुत मैथड है या, मैथड नमबर टू क्या, बैथड ही बैथड है, देखो, आठ लोगों का कितना आ रहा है, तीस रुपे के हिसाब से इतना आ रहा है, क्या बोला, जिए नोवे का, ओवरॉल एवरेज से बीस रुपे जादा है, कुल मिलाकर अब नो चात्र हो गए, और एवरेज इसका एक्स हो गया, यही कानी है, तो बस अब निकाल दो, तो यह हो चार चेकी 24, चार पंजे 20, चार दुनियाठ, यह आ गया ना 32.5, यही तो निकालना, यह एक्स क्या है, यह पूरे के पूरे नौ चात्र व्यक्तियों का एवरेज है, तो बस 32.5, 32.5 लिकुर दो, इससे भी आपका अनसर आ गया, तो सेम कुशन है, मतब सेम कुशन का अलग अलग हो सकते हैं अब जैसे पर आप यह ठीक है तो अग्ला करीए देखिया कि बिए आई है ने को वही 704 ने रखे हैं मैं लड़कों का अलग है लड़कियों का अववरेज्ग अलग है और तो बंधर Watch अलग है तो वही ए मिलाकर कितना आ गया 12 साल 9 महीने तो 9 महीने बटे 12 3 तीन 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 चोके 12 तो 12 चोके 48 और 3 51 बटे 4 तो यहाँ एक खास बात है कि आप 4 का गुणा यहाँ कर दो, समझ में आया यह 4 कहां से आया यह 51 बटे 4 का जो denominator वो यहाँ calculation के लिए, तो 15 चोके 60 में से 51 गया तो 9 और 56 में से 51 गया, तो कितना आ जाएगा 5, तो आ गया ना boys and girls का ratio आ गया, 5 ratio 9 700 में से देख लीजिए, तो 14 ratio बराबर आपका 700 है एक ratio बराबर आपका 50 है तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी, 450 clear, मज़ा आ गया एक बच्चा कहा रहा है सब question wrong है maybe, हो सकता है question wrong भी हो सकता है क्यों होगा क्योंकि इसके पीछे reason है इसके पीछे ये reason है कि यहाँ पर boys and girls का जो average आ रहा है, वो बीच में नहीं आ रहा है, मतलब इन दोनों के बीच में नहीं आ रहा है, इसलिए question ही गलत है one ही नहीं सकता है अच्छा देखा आपने, बढ़िया है question ही wrong है, wrong का पता होना चाहिए, क्यों wrong है क्योंकि लड़किया और लड़किया मिला कर तो average होगा वो इन दोनों के बीच में होगा, 15 या 14 के बीच में कभी भी minimum वाले से कम नहीं हो सकता और maximum वाले से जादा नहीं हो सकता ठीक तो allegation लगेगा नहीं, यह wrong है, ठीक है, अगला प्रशन करें, चलो वीडियो को like share करते जाओ dear और अच्छे से पढ़ते जाओ बस यह बढ़िया कोश्चन है sound दिर्क्कत कर रहे हैं sound अभी ठीक है अनिल ने 25 किलोग्राम चावल 15 रुपे प्रती किलोग्राम की दर से 30 किलोग्राम चावल 16 रुपे की दर से तो 25 किलोग्राम चावल और 30 किलोग्राम चावल पचम 25 और 5 की 30 इनका भाव आ रहा है 15 रुपे पर केजी और उसका भाव आ रहा है 16 रुपे पर केजी पहले आप CP निकाल लो, CP कैसे निकालो, कि JSM लगा सकते हैं आपर, माल लिया 15 रुपे का ही है, तो एक ज्यादा है, 6 में, तो 6 बटे ही क्या रहा, तो ये तो आ रही है आपकी क्या, क्रेम उल्य, और बेच, सौदे में 40% लाव पर बेचना हो, तो कितने में बेचना चाहिए, अरे, बोला गया सा, 40% लाव पर बीच, 40%, सौदे में 40% लाव अरजित करना हो, तो, परसेंटेज निया आएगा, मुल्य आएगा, मुल्य परसेंटेज जलत लग ज़्या, बस जो एक क्रेम उल्य आया है, पंदरा प्लस 6 बटे 11, इस पर आपको क्या करना है, 40% निकाल देना है, तो 40% यानि कि 7 बटे 5, तो देखिए, 15 इंटू 7 बटे 5 एक तरफ कर दो, बीच में प्लस है, यह हो गया सर, 42 बटे 55, तो पांस ती है 15, यानि कि 21 तो आगया, पर 21 पुछाएगा, आगया ना अंसर, 21 पुछ एक ही ऑप्शन है, C आप्शन, मज़ा आगया ना, कैल्कुलेशन आप देख पा रहे है, अब आज प्रोब्लम कर रही है, एक सेकंड रुखो, आप चेक करना, आप चेक करो एक बर, अब ठीक है, चली नेक्स करिएगा, नेक्स कुछन आपके सामने है, चली जवाब दीजिए, मतलब यह मैथट रहा है, मैंने का ना कि हर चेप्टर के कुशन आते हैं इसमें, बंगते सारे चेप्टर के कुशन से, देखिए यहां भी हम मिक्षर एलिगेशन से करेंगे कि 40,000 रुपे का एक हिस्सा है 9% की ब्याज़दर है सेश का है 6 बटे 5% अब बोला क्या गया है एक साल के बाद उनकी 18,000 रुपे आये है इनकालनी है То 1800 रुपे बतट 4,000 to 100 देखते है में क्या दोजिरो से दोजिरो से दोजीरो नॉबडे दो आ रहा है आ रहा है नॉबडे दो तो क्या है साटिस्वाइड है बिल्कुल है क्यूंकि इन नोनों के बीच में की हाई औरहा है हाँ यहां इसको एक point दो लिख सकते हैं हाँ नौ मेंसे साढ़े-4 घटाएंगे तो साढ़े-4 हो जाएगा और साढ़े-4 मेंसे यह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा तीन दशमलब 3. very good point अठाया तीन से काटा 11 वार 3 से काटा 15 वार ठीक है ठीक है अब 9 पर सेंट पर लगभग बताना है यानि कि आपको देखो यह दे रखा है 26 रेशो 26 रेशो बराबर अगर 40,000 है तो एक रेशो बराबर 40,000 बटे 26 और आपको निकालना है 11 रेशो का मान क्योंकि यही 9% पर है न तो यह हो गया सर 11,45 यानि कि 4,40,000 बटे 26 यानि कि इसको आप काटना चाहें तो काट सकते हैं तो यह दो से काटा मैंने इसको 13 बार 220 देख लो 13 से काटना कितना आ रहा है 13 एकम 13 बचे कितने तेरा एकम 13 बचे कितने 9 नब है और 13 चिंग 78 मतलब बिलकुछ 17 के अप्रोच कर रहा है तो बिलकुछ 17 के अप्रोच करने वाला तो आंसर दी है अच्छा कुश्चन है तुम्हार 18 आ रहा है क्या भाई 17 आएगा बिलकुछ 17 के अप्रोच कर रहा है भाई 18 क्यों आएगा दलती मत करो अब जे एसम से भी हो जाता ये कुश्चन लेकिन एलिगेशन हम पढ़ रहा है तो एलिगेशन से हम कर सकते हैं जे एसम से भी हो जाता होने को तो ठीक है उससे भी करके से दिखा देता हूं मैं आपको लेकिन उससे लेन दी जाएगा हाँ ठीक है भाई एक बार वीडियो को लाइक शेयर कर दीजी फटापड से जितने भी विध्यारतिया भी देख रहे हैं हमें सबी नेक्स कुशन देखिए कैसे करते हैं आप करिए यह बढ़िया कुश्चन है इसमें डबल एलिगेशन लग सकते आए देखो ए बी सी आपके जीवण विध्यान जीव विध्यान साइन्स ट्रेस अच्छा तीन आपकी परिक्षा लेते हैं एका ओसत स्कोर कितना है 83 है और बी का जो स्कोर है वो 76 है और जो सी का स्कोर है न वो 85 है यह अच्छा कॉंसेप्ट है मैं पूरा समझाऊंगा आपको यह यहां जब भी ऐसा दे रखा होता है तो डबल एलिगेशन की बात आती है कि ए और बी का मिच्छोली दे रखा है 79 चलेगा बिल्कुल चलेगा एक से तो एक तो जादा है और एक कम है तो यहां जो रेशो आ रहा है वो कित किसी को को दिक्कत है क्या नहीं होने चाहिए अब बोला गया शर का ऑउसत क्या होगा तो सबसे पहले आपने देका कि यहां 3 और हैं यहां बी 4 और यहां 5 आ रहा है तो अब आप मुझे फाइनल ही बताओ कि अb creations का के अवरेज क्या होगा मत ब्यक्छू क्या quantity का ratio तो आप चाहोगे तो यहाँ आप यह कह सकते हो सर यह common है B तो मैंने का बिल्कुल सही है तो आप चाहो तो इसको ले सकते हो सर यह 3 अनुपाद 4 अनुपाद 5 में मिली हुई है चलो ठीक है तो ABC का average निकालना है तो A का individually कितना है 83 है B का कितना है 76 है और इसका कितना है 85 है तो यहाँ से हमने इनका ratio निकाला अब चाहे JSM लगा दो 76 को base मान लिया यह कितना आ गया 7 या 21 यहाँ से कोई अन्तर नहीं 0 यहाँ से कितना आ जाएगा 9 पढम 45 और केक कटेगी तो 9 और 3 बारा सब में बटेगी तो 76 प्लस 66 बटे बारा कितना आ गया 12 पंजे 60 76 प्लस 5 दशमलब 5 81 दशमलब 5 चेक कर लिजे कैसा लगा बताओ एक नंबर है एक नंबर तरीका है और एक नंबर कुशन है और एक नंबर मैथड है क्लियर है माइडियर चले 81.5 आपका राइट अंसर आ गया कॉमन है अगर नहीं होता तो जुड़के चलता है ना अगर कॉमन नहीं होता तो है ना अगला करिए यह भी बड़िया कुशन है उसी तरीके से करना है यह अच्छा कुशन है थोड़ा लेंदी है लेकिन करना उसी तरह से है तो वो दिमाग लगाना आपको पढ़ेगा ऑप बड़े बरतन में डा आजाता है बड़े बरतन में ऐसरेड़ और वाटर कितना होगा तो हर किसी से असरेड निकालना है और किसी देंग शर में को अलग से जोड़ देना तो यहां हम यह कह सकते हैं कि 3 अनुपाद 4 है, 4 अनुपाद 5 है और 5 अनुपाद 6 है, acid और water, ठीक है, ठीक है, यहां बोल दिया जा रहा है कि यह कितना है 7 ratio, यह कितना है 9 ratio, और यह कितना है 11 ratio, सबसे पहला काम इनको बराबर करना, तो सब प्राइम नंबर हैं तो इसमें नौ का और olvgirl का गुणा होगा। इसमें साथ का और नौ का गुणा होगा। और 63 into 5 ठीक है यह तो हो गया acid-acid अलाकि आंसर तो इसी से आ जाएगा देखा जाए तो क्योंकि देखो 9-3-7, 9-3-7, 270 और 27, 297, 280 और 288, 308 और देखो 300 और 15 तो 8 और 7, 15 और 5, 20, 9 और 2, 11 और 12, 920, अब 920 है क्या option में? एक ही option है बस तो अगला solve करने की जर्वत ही नहीं है अब ठीक है? मज़ा आ रहा है, अच्छा लग रहा है दिल से बताईए, अगला कुशन करके बताओ, चलो कल advance math का formula revision होगा, तैयार रहना सब मुझा करें दो कि अबसे बताओ, तैयार बताओ, चलो 400 ग्राम चीनीं के घोल में 35 प्रशंट चीनीं है गुल में 48 प्रशंट चीनी बनाना चाहते हो तो कितनी चीनी मिला घगी दिमाग से काम करना हे हुई हे हैं जो मैंने सिखाया है 400 gram में चीनी इतनी है और चीनी मिला रहे हो तो बात करो पानी की तो 65% पानी होगा और वही पानी final में बराबर होना चाहिए x का 48% चीनी हो गया तो 52% पानी के बराबर होना चाहिए अरे वायर यानि कि 0 से 0 कट गया 13,55 और 13,55 यह आ गया 4 से कट गया 100 बार 500 आ गया 100 grams तो वही concept चलता आ रहा है ऐसे फोड सकते हो बस यहां आमने पानी को पानी के बराबर कर दिया देख लो आप next question देखिए देखता हूं कौन answer देता है पहले बताना कि किस तरह का question है allegation लगेगा या नहीं लगेगा नहीं लगेगा तो directly करो और लगेगा तो कैसे लगेगा तो प्रशन को पढ़कर बताओ कि लगेगा या नहीं लगेगा सर छे मन्त में SSC CGL क्रैक हो जाएगा डंक से अगर तुमने यह दो महिने भी मैनत कर ली होती मेरे साथ तो भी क्रैक हो जाता क्योंकि मैंने बहुत स्मार्ट वर्क करवाया तुम लोगों को सची बोल रहा हूं मेरे से ज्यादा स्मार्ट वर्क कोई नहीं करवा सकता और वह इस्पेक्टर पेपर साड़े बारे वजे वाइफे स्टड़ी पर यहां पर पूरा कंप्लीट कोर्स पूरा टाइम से पहले बहुत तगडी बात है देखिए एसिड और वाटर दो अनुपात तीन है एसिड और वाटर एक अनुपात दो में यहां सर कुछ भी नहीं बोला इसको इस अनुपात में मिलाने को बोला है allegation नहीं रगेगा, allegation होता तो बोलता कि किस अनुपात में मिलाया जाए तो यहां तो बता दिया इस अनुपात में मिलाया जाए तो यह आ रहा है 3 और तो 5 और यह 3 सबसे पहले काम बराबर करिए तो यहां 3 का गुणा, यहां 5 का गुणा यहाँ एक का गुणा, यहाँ तीन का गुणा तो तीन दुनी छे, पंदरा और छे एकिस तीन तिया नो, पंदरा दुनी तीस तो यह हो जाएगा 21 और 49 तीन सब्ते 21, 13, साथ अनुपार 13 C option तो allegation नहीं लगता है ऐसे में क्योंकि प्रशन बोल ही नहीं रहा तो हम जबर्दस ही थोड़ी ना लगाएंगे यार चलिए, next करिए एक गंटे के परिक्षण में 120 समश्य होती हैं यदि एक विध्यार्ति 50 मिनट में 60 प्रशन हल करता है तो शेश प्रशनों के लिए उसको कितना आज़ा से कर सकते हो एक घंटे में 120 प्रॉब्लम्स हैं यानि कि 60 मिनट है 120 कोश्चन करने हैं आपको वा और 50 मिनट हो चुके हैं हरे यार कैसे करेगा वेपर और 60 कोश्चन कर पाया है वो भी तो सेश प्रशन बचें 60 10 मिनट में करने 10 मिनट में करोंके 10 मिनट 10 मिनट में 60 का मैने करना का 10 कोश्चन में 1 कोश्चन सेकनर करना पड़ेगा तो तुक होता चलिए नेक्स्ट करिए अगला अच्छे से लाइक शेर करते जाएए और इसका अंसर दीजिए यह अच्छा कुशन है दो अनुपाद तीन तीन अनुपाद चार साथ अनुपाद पांच चाशनी और पानी की तीन बोटल है पहली बोटल की 10 लीटर दूसरी बोटल का 21 लीटर और तीसले बोटल से क्या निकाला जाए कि बराबर हो जाए यह बढ़िया है देखो पोश्चन में कुछ भी नहीं है वैसे देखा जाए तो पहले बोटल से 10 लीटर निकालोगे तो दस लीटर पांच रेश तीन और तो पांच है तो पांच बराबर दो पांच बराबर दस एक बराबर दो यानिकि चार तो यह हो गया और छे एक दू आनि है तीसरे वाले का पता नहीं एक्स मान लो एक्स होगा तो यह सब्सार ऌह सब्सार ब्लाकि और आपको पता नहीं है यह कितना आ गया सर दो एक्स बटे बारा एक्स बटे 6 एक्स बराबर आ गया 30 तो 30 लीटर है मात्रा मज़ा आया बोलिए प्लीज भाई इसमें चाशनी चाशनी पानी पानी दौनों को बराबर कर दिया बराबर कैसे किया देख लो न बराबर करेंगे तो यह से माइनस हो जाएगा और 18 मैं से 9 और 14 तेरह घड़ जाएगा 5 बराबर है आ गया वेरी गुड नेक्स करें यह अच्छा है इसमें भी दिमाग लगाना पड़ेगा थोड़ा सा अगर गभी एक वीकर में एसेड और पानी का दे रखा है एक अनुपा टेक्स जब 300 ml मिश्रन और 50 ml पानी मिलाया जाता है तो यह हो जाता है क्या मैं यह कह सकता हूं कि साथ रेष्यों बराबरर साढ़े 300 हहे एक रेष्यों बराबर50 हैं थो यहां एशेड कितना हो जाएगा व OH और वॉर कितना हो जायेगा 200.ंअ अह है था जो पात समझ में आई गाई आपनी क्या किया थींस सो एमयल मिश्ण ठा ना पहले 50 ml पानी मिलाया ना तो पहले क्या हुआ होगा 100 और 200 ही था होगा तो एक अनुपाद 2 आ गया यह एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी दो हो जाएगी कि 50 तो अपने बाग में मिलाया ना पानी यह कानी अगला करिए आराम से करें लेकिन जल्दबाजी ना करें और बड़िया कुशन से सारे के सारे यह है रिप्लेस्मेंट का कि एक बरतन में देखो 160 लीटर एलकोवल है 40 लीटर को हटा दिया जाता है और पानी मता सौरी सक्सेसिव का पानी से बदल दिया जाता है यानि कि 40 लीटर निकाला 160 में से और रिप्लेस कर दिया पानी से और फिर से निकाला जाता है तो मैं यह कहता हूं यह पिर करिया 4 से 1 निकाला 3 बच गया फिर 4 से 1 निकाला 3 बच गया यह पिर करिया 2 बार की गई है तो 16 से 9 तो बरतन में अभी कितना पानी है अभी निकाल तो 16 बराबर आपका 160 लीटर है एल्कोहल, 90 लीटर अब बच रहा है, तो आपका जो पानी है, वो कितना है? 70 लीटर पूरकि जो बीच में आपने मिलाया है वो पानी तो होगा आपका जो पानी है वो 70 लीटर है क्यों कि इनीशल ल कोल आपका 160 था बचा हुआ we भी 90 लीटर है और यह जो बीच में जो मिला हुआ मिक्षर है यह वाटर है मज़ा आया हां यह प्रिक्रिया दो बार की गई इसलिए दो बार सक्सेसिव लगा तीन बार की जाती तो तीन बार लगता यह इनीशल होता है यह फाइनल होता है और वही होता है जो लेते हैं जैसे कि हाँ अलकोल था इस्टार्टिंग में तो अलकोल ही बचेगा तो बीच मे जो 70 लीटर है वो पानी है नेक्स्ट और अन्तिम प्रश्न इसको डाइरेक्ट भी कर सकते हैं लेकिन आप एक बढ़ ट्राई करिए यहां वाई भी आएगा ना दिख ले ना कि वाई घोल के वाले कर में मिला दिया जाता है केहने का में पता है कि 100 ml x बीकर है 100 ml वाले x बीकर है बीकर होंगे बहुत सारे उनकी संख्या निकालनी है और परिणामी यह है तो किस अनुपात में है ना देखो एक अनुपात चार है तीन अनुपात सत्रह है यह आया पाँच यह आया बीस और ये कितना हो रहा है 19 और एक्राण में 110 ये 100 ml है ना तो मेरे हिसाब से ये काम कर सकते हैं आप क्या जैसे कि मानलो x है उसमें कितना आ रहा है ये कितना हो जाएगा acid acid की बात कर रहा हूं एक बटे 5 इंटू 100 ठीक है plus y वाले में acid कितना हो जाएगा y 3 बटे 20 हो जाएगा क्यों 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 3 ही तो acid है और 17 और 20 और 200 ml में इसी प्रकार similarly x का वही 4 बटे 5 वाटर हो गया 100 ml में और इसी प्रकार y का वही 17 बटे 20 200 ml में और ये दौनों मिल रहे है ना अपने और तभी तो कितना बन रहा है 19 वटे एकराण में निकाल लो solve कर लो answer आ गया तो 91 इंटू 2 182 ठीक है x 91 इंटू y है ना ये हो जाएगा सार 270 273 y बराबर 19 इंटू 8 162 ठीक है क्या नई असी और 72 एक सो बावन एक्स और 17 इंटू 19 तो 17 एंटू 9 एक सो तरेपन पंदरा सतरे एकम सतरे और पांच बाइस और बत्तिस करना वाई सौल कितना आ रहा है चंद मेहनत तीस एक्स बराबर यह हो गया गुरू जी पचास वाई एक्स और वाई का रिशो आ गया पांच बटे तीन यहीं पूछा गया तो कुश्चन बड़ा लाजवाब था बढ़िया कुश्चन है लेकिन और ऐसे कुश्चन पेपर में आएंगे तो आप बिल्किल भी संकोच न कोई दिक्कत नहीं है अब होगया खतम फिक है एडवांस मेत फॉर्मुला रिवीजन आपका कल होगा नौ बजे एडवांस मैथ का हम complete formula revision कराएंगे हो शकता है एक पार्ट में हो जाए हो सकता है दो पार्ट में हो जाए उसके बाद आपका जो टॉपिक चलेगा वो Algebra Geometry टिग्नोमेट्री स्टेटिस्टिक्स मैंसूरेशन यह सारे टॉपिक चलने वाले आपके ठीक है कैसा लगा सेशन जल्दी से मुझे बता दो साड़े बारा बजे डेली एक्सपेक्टर पेपर हो रहा है वो भी टॉप क्लास हो रहा है बिलकुल कोई गुंजाश नहीं है नोट्स फिजीकल नोट्स मिल रहे हैं आजकल अगर आप जुड़ते होने से तो यहां पर आपको क्विक ट्रिक बाई साहिल सर को सब्सक्राइब कर लेना है जिससे कि आप बैल आइकन भी दबा लें हर चीज का नोटिफिकेशन आपको आएगा एससी के लिए मैं सेशन ले पीडियेफ टेलिग्राम पर मिलती है मैत भाई साहिल सर पर कैसे लेना है अनकेडमी पर मेरा कोर्स अनकेडमी लर्निंग आपको इंस्टॉल कर ले ना SSC exams पर चले जाना, get subscription पर चले जाना, 24 महिने का subscription लेकर साहिल 10 लगा देना, अभी आपको मैं बताना भूल रहा, कि यहाँ पर benefit भी मिल रहा है, अगर आज और कल में, यानि कि आज और कल रात तक आप ले लेते हो subscription, तो आपको notes भी आपको मिलेंगे, वो भी physical notes मिलने वाले अगर आप एक साल से उपर का subscription लेते हो, ठीक है, चलिए, तो सब कुछ मिल जाएगा भाई, अच्छे तरह से, यह मेरी book है, flip card पर available है, और यह telegram channel है, ठीक है, तो channel को subscribe कर लीजिए, जिन्होंने भी नहीं किया है, लगातार मेरे साथ पढ़ते रहिए, all the best, take care, love you all, कैसा लगा session, मज़ा आ गया, बोलिये हाया ना, चलिए, तो बाई बाई गुड नाइट, मिलते हैं कल formula revision में, ओके,